हेलो फ्रेंड्स मैसल विशेश कटियार तो आज हम लोग बात करेंगे महाईश्वर सूत्र के बारे में ठीक है माईश्वर सूत्र जो कि संस्कृत का एक टॉपिक है संस्कृत की जो व्याकरण की जितनी भी चीजें हैं वो सब माईश्वर सूत्र से रिलेटेड होती है अगर कोई परसन जो है वो माईश्वर सूत्र नहीं जानता है तो वो काफी साइजी चीजें जो है नहीं जान पाएगा क्योंकि जितने भी सूत्र होते हैं व्याकरण में वो सब माहेश्वर सूत्र से ही बनते हैं और जो प्रत्याहार होते हैं उनका निर्माड भी माहेश्वर सूत्र से होता है तो सबसे पहले हम जानते हैं ये माहेश्वर सूत्र क्या होते हैं तो माहेश्वर का मतलब है भगवान शंकर से लिया गया है ठीक है माहेश्वर का मतलब भगवान शिब से लिया गया है भगवान शंकर से तो ऐसा माना जाता है कि भगवान शिब के प्रथम बार डमरू बजा जाने पर उनसे कुछ शब्द निकले थे ठीक है उन्होंने जब पहली वार डंबरू बजाया था तो उनसे कुछ शब्द निकले थे तो उनी शब्दों को हम महाश्वर सूत्र कहते हैं ठीक है तो उनको जो पाणिनी थे महाशी पाणिनी थे तो उन्होंने महाश्वर सूत्र नाम दिया था यह इने पाणिनी सूत्र भी कहते हैं ठीक है क्योंकि जो पाणिनी थे उन्हों नहीं ये बताये थे महाश्वर सूत्र तो इसलिए महाश्वर सूत्र को पाणिनी शूत्र भी कहते हैं और संस्कृत वर्ण माला भी कहते हैं या इने शिव सूत्र भी कहते हैं ठी ये संख्या में 14 होते हैं 14 होते हैं तु आईए देखते हैं कौन कौन से 14 होते हैं पहला होता है आयोण दूसरा रेलरक तीसरा एयों चौथा एयोच हैवरट लण इया मननम जवए गर्दस जबगर्दस और खवचटत चटतो कपई शशसर और हल ठीक है तो ये आपको 14 बिल्कुल लाइन टू लाइन यानि कि अगर पहले वे आयोड है तो आयोड रिलक मतलब सीरियल वाइस जो है आपको याद करने हैं आयोड रिलक योंग एयोच हैवरट लण इया मननम जवए गर्दस जबगर्दस खवचटत चटतो कपई शशसर और हल ठीक है ये 14 होते हैं तो ये आपको याद करने पड़ेंगे ठीक है फिर जो एक से लेकर चार तक जो होते हैं एक से चार तक जो सूतर होते हैं यानि आयोड रिलक योंग और योच ठीक है तो ये आपके होते हैं स्वर ठीक है जो एक से लेकर चार तक सूतर होते हैं आयोड स्ट्रेला क्यों गयोच ठीक है यह आपके होते हैं स्वर पिर उसके बाद में जो पांच छे साथ यानि पांच से लेकर 14 तक जितने भी बचे यानि स्टार्टिंग के अगर चार हम ड्रॉप कर देंगे श्टार्टिंग अगर चार हम छोड़ देंगे तो आपके जितने पांच से लेकर 14 तक जितने भी होंगे वो आपके व्यंजन होंगे ठीक है व्यंजन यानि कि एक से लेकर चार तक जो होंगे वो स्वर होंगे और पांच से लेकर 14 तक जो है वो व्यंजन होंगे आपके व्यंजन शब्द ठीक है अब इन्ही माहिश्वर सूत्र से प्रत्या प्रत्याहार का निर्माड होता है तो आईए वो देखते हैं कैसे होता है तो प्रत्याहार कैसे बनता है अगर किसी ने हमसे कहा अन प्रत्याहार के बारे में बताईए अन प्रत्याहार के अंतरगत या अन प्रत्याहार को बताईए या इसके अंतरगत कौन कौन से सब्द आए करें लेंगे टिवे तो आपका अण प्रत्याहर time shootings आते अ हरिटap अगर कोई हमसे आपक प्रत्याहर के बारे में बताईए है कि अरिसमें क्या होगा इसके आखरी के शब्द को छोड़ देना होता है जैसे कि अगर कोई हमसे अच्प्रत्यार कहे अच्प्रत्यार तो अच्प्रत्यार के अंदर सारे स्वार आएंगे जितने भी स्वार हैं वो सब अच्प्रत्यार के अंदर आएंगे तो इसके अंदर कौन कौन से शब्द आएंगे इू आयेंगे ठीक है और व जोणा है वो आपको ड्रॉप कर देना है ठीक है पिर री और पिर जो का है वो आपको ड्रॉप कर देना है शब्दोगे आपके आ, ई, उ, रेल, ए, ओ, यानि एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साद, आड, नौ यानि कि नौ सारे जो हैं वो आपके शब्द आएंगे अच प्रत्याहार में ऐसे ही कहीं सब्वेवी अगर आपसे प्रत्याहार पूछता है माली अगर उसने पूछ दिया कि शल प्रत्याहार के अंदर जो शब्द आते हैं वो होता है यह शल प्रत्याहार पूछ दिया ठीक है तो इसके अंदर आएंगे आपके शा शा सा और हा शा शा सा हा आएंगे ठीक है शल प्रत्यार के अंदर शा शा सा हा आएंगे ठीक है यानि जो आपको लाश्ट वाला है वो आपको ड्रॉप कर देना है ठीक है जो आखरी वाला है वो आपको छोड़ देना है तो इस प्रकार जो है वो प्रत्यार का निर्माण ह बताइ